हे इश्वर सुख देना तो इतना देना कि मन में एंकार ना आ जाए और दुख देना तो बस इतना देना कि आस्था ना चली जाए आपके साथ कितना भी चल क्यों ना हो परंति परमात्मा का आशिर्वाद आपसे कोई छिल नहीं सकता किसी की फित्रत को नहीं बदल सकते आप प्याज को अगर प्यार से भी काटो तो भी आशो निकल आते हैं कभी अकेला चर्णा पड़े तो डर्ये मत क्योंकि शम्षान, सिखर और शिंखासन पर इंसान अकेला ही होता है हमेशा तोटने का मतलब खतम होना नहीं होता कभी कभी तोटने से जिंदिगे की शुरुवात होती है आपने लक्ष के उचा रखो और तब तक मत रुको जब तक आप इसे हासल नहीं कर लेते सिर्फ मरी भी मचली को पानी का बहाव चलाता है जिस मचली में चान होती है वह अपना रास्ता खुद बना लेती है शम्षान तेरा हिसाब बड़ा ही नेक है तेरे यहाँ अमीर हो या गरी सबका जिस्तर एक है हमारे जीवन में समस्याएं बेना किसी कारण नहीं आती उनका आना एक इशारा है कि हमें अपने जीवन में कुछ बदलना है ममा जैसे हो गई है जिन्दगी सहाब लोग जरूरत के हिसाब से इस्तमाल करते हैं पिता के द्वारा डाटा हुआ पुत्र गुरू के द्वारा डाटा हुआ शिश्य और सोनार के द्वारा पीटा गया सोना यही हमेशा अभूशन ही बनते हैं खाली पेट निकल जाते हैं बहुत से लोग काम पर क्योंकि जिन्मेदारिया इंसान के हुक मार देती हैं घर जाकर बच्चों को चुक्के से खिलाया हुगा उन्हें क्या मालूम कि कैसे कमाया हुगा माबाप तो हर आउलाद को मिलते हैं बहुत अच्छे मगर हर माबाप को अच्छे आउलाद नहीं मिलती वो मजबूर थी दो रोटी चोरी करने में बच्चों को पता ही नहीं मा ने पैल खो दिया उनका पेट भरने में सुई जब चलती है तो बहतर कोशाग बना देती है हर सुई चुबने बाली चीच का मकसद गलत नहीं होता खुद के पीछे हटने से अगर सबका भला हो तो पीछे फट जाना चाहिए ना जिवन भी कितना अजीब है ना जो टेड़ी है उन्हें छोर दिया जाता है जो सीधी है उन्हें ठोप दिया जाता है बल से जादा बुद्धी का उप्योग करो बल तुम्हें लड़ना सिखाएगा और गुद्धी तुम्हें जीतना सिखाएगी उन्हें छोर देना उचित है जो आपके हुने का मुल्य नास जानते हो गुरूर किस बाप कहें साहब आज मिट्टी के उपर है तो कर मुट्टी के नीचे कप्र करनी है तो जीते जी करें मरने के बाद तो पराई भी रोब देते हैं आज जिस्म में जान है तो देखते नहीं है लोग जब रोब लिकल जाती है तो कफन हटा हटा के देखेंगे किसे ने क्या खूब लिखा है वक्त निकाल कर बाते कर लिया करो अपनों से अगर अपने ही ना रहेंगे तो वक्त का क्या करोंगे गुरूर किस बात कहें साहब आज मिट्टी के उपर तो कर मिट्टी के नीचे शरीर में कोई सिंदरता नहीं होती सुंदर होते हैं वैक्ति के कर्म, उसकी विचार, उसकी वाणे, उसका वैवार, उसके सिंस्पा और उसका चरित्र जिसके जीवन में यह जब है वहीं इंसान, दुनिया का सपसु सुंदर सक्स है सहारे इंसान को खोखना कर देती हैं और उमिदे कंचोर कर देती हैं अपने ताकत के वल्पा जीना शुरू कीजिए आपका आपसे अच्छा साथी और कोई हंदर्द नहीं हो सकता एक मिट्टी का दिया है जो सारी राप अंधेरे से लगता है तो तो भख्वान का दिया है तो किस बास से डरता है अतेली पर रखकर नसीब तो क्यों अपना मकसट होता है सिख उस समंदर से जो टकराने के लिए पत्थर ढूंता है लोग जरुवत के मताबिक इस्तमाल करते हैं और हम समझते हैं कि लोग हमें पसंद करते हैं यही तो प्रम है जीवन का जब रुष्टा नयवा होता है तो लोग बात करने का दहाना होते हैं और जब रही रुष्टा पुआना हो जाता है तो लोग दीर होने का दहाना ढूंते हैं आखो अक्सल रहे लोग खेल जाते हैं जिन पर हम आख बंद करते हैं रुष्टो की कबर करनी हैं तो वक्त रहते कर लीजिए, बाद में सुखे पेर को पाने देकर हर्याली की उमिद करना बिकार है, जिंदिगी में सबसे ज़्यादा धन्वान बैक्ति वही होता है, अपनी उसकुराहट से दोगों का दिल जीत लेता है, उधार दीजिए मगर सो समझ कर, क्योंकि अपने ही पैसे बिकारी की तरह मांगो करते हैं, दुनिया में सिर्फ दिल ही है, जो बीना अराम किये अपना काम करता है, इसलिए उसे खुश रखो, चाहे वो अपना हो, या फिर अपनों का, क्या खूद लिखा है किसी ने, लग चुकी है तलब मंजिल की खुद को आख में जोख देंगे, ठोकरे कहती है मर जाएंगे, हौसने कहाते हैं देख लेंगे मकान लोड पर हो, उसकी किस्मत होती है, खेट पार रोड उसकी भी कीमत होती है, लेकिन आदमी जब रोड पर हो, तो उसकी कीमत नहीं होती तस्वेर लेना भी जरूरी है जिन्दगी में सहाब आइना घुजरावा वक्त नहीं बताया करते उंगलियां ही निभा रही हैं आज कल के विष्टे जुबान से विष्टे का वक्त कहा है सब टच में बीजी है वगर टच में कोई नहीं है जुष्टों में जुकना कोई अजीब बात नहीं सूरज भी तो ढल जाता है चांद के लिए कबीर ने कहा था तुम धोखा खा लेना मगर किसी को धोखा मत देना धोखा खाने वाला एक दिन समझ जाता है मगर धोखा देने वाला एक दिन सब कुछ खो देता है इतनी जल्दी दुन्या की कोई चीज नहीं बदलती जितनी जल्दी इंसान की नज़रे और बियद बदल जाती है परिवापतां से डरे नहीं आप कुछ अच्छा हो सकते हैं लेकिन आप कुछ भैतर खा भी सकते हैं फिर मिलेंगे दोस्तों नए वीडियो के साथ वीडियो पसंद आएं तो चाहें को सिस्क्राइब लाइक शेर करना ना भूलें देखने के लिए धन्यवाद